दोस्तो एक बार फिर से स्वागत है आपका प्रिजापती न्यूज में लॉरेंस बिश्णोई का खौफ इस कदर भारी पड़ रहा है सल्मान खान को ना केवल अपनी सुरक्षा बढ़ानी पड़ी बलकि करोडों रुपए खर्च करके एक ऐसी महंगी बुलेट प्रुफ गाड़ी खरीदने पड़ी जिसे गोलियां भेद नहीं सकती ऐसे में क्या खास है सल्मान खान की बुलेट प्रुफ गाड़ी में जिसमें वो खुद को इतना सुरक्षित महसूस करते हैं और उसे के साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि बुलेट प्रुफ गाड़ी बनती कैसे हैं कितने रुपए लगते हैं कहां बनती है और ये बुलेट प्रुफ गाड़ियां किस लेवल की सुरक्षिया दे सकती है आज आपको सब कुछ जानने का मौका मिलेगा बैल आइकोन भी दिखरा होगा उस पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको वीडियो मिले सब से पहले दोस्तों साल 2018 से लेकर अब तक लॉरेंस बिश्नोई और उनके आदमियों द्वारा लगातार सल्मान खान को जान से मारने की धमकिया मिल रही है लॉरेंस बिश्नोई ने तो जेल के अंदर बैठे बैठे अपने एक इंटर्व्यू में ये तक कह डाला कि मुझे सल्मान खान से कोई दुश्मनी नहीं है लेकिन उसने काले हिरन को मार कर गलत काम कर दिया जिसकी माफी अगर वो मांग लेता है तो मैं उसे जोड़ दूँगा जबकि सल्मान खान इस मामले में बोलने तो कुद तयार नहीं है लेकिन उनकी नए बुलेट प्रूफ गाड़ी को देख कर तो ये लग रहा है कि बाबा सिदेकी की मौत के बाद कहीं न कहीं खौफ का कीड़ा सल्मान खान के दिमाग में मंडरा रहा है तभी तो उन्होंने करोडों की बुलेट प्रूफ गाड़ी ले ली आपको बता दे सल्मान खान की जो बुलेट प्रूफ गाड़ी है उसका नाम है निसान पेट्रोल एस यूवी इसके लावा सल्मान खान के पास टोयटा की लैंड क्रूजर फ्री वी है ये भी एक बुलेट प्रूफ गाड़ी है दोस्तो अगर निसान पेट्रोल एस यूवी की बात करें तो ये एक जापानी कमपनी की गाड़ी है जिस दुनिया भर में पसंद किया जाता है प्तर सालों से टिकी हुई है पावर के ममले में निसान की ये एस यूवी अपने सेग्मेंट में काफी मशूर है जिसका पावरफुल इंजन और एडवांस फीचर से और भी जदाखास बनाते हैं लेकिन सल्मान ने से बुलेट प्रुफ गाड़ी में ट्रांस्पॉम करवा है ऐसे में सवाल ये खड़ा होता है कि गाड़ियों का बुलेट प्रुफ में ट्रांस्पोर्टेशन कैसे होता है असल में दोस्तों बोल चाल की भाशा में हम जिन गाडियों को बुलेट प्रूफ कहते हैं उनके लिए जादा भेतर शब्द आम्ड वीकल होता है या फिर बखतर बंद वाहन भी खा जाता है ये गाडिया सिर्फ बुलेट प्रूफ नहीं होती बलकि इन में एक हद तक बम धम पाके या कभी किसी तरीके के हमले से अपनी सवारियों को बचाने के ख्षमता होती है या तक कि देश की सेना के पास जो बखतर बंद गाडियां होती है उसमें सिक्यूरिटी के बंदोबस्त के अलावा मौका पढ़ने पर हमला करने के लिए छोटे बड़े हत्यार भी लग के लिए इन हाउस बुलेट प्रूफ गाडियां बनाती है यानि कि आपको गाड़ी खरीद कर उसे बुलेट प्रूफ करने की जरूरत नहीं है जिस तरह आप नॉर्मल गाड़ियां खरीदते हैं वैसे बुलेट प्रूफ गाड़ियां खरीद कर घर ला सकते हैं लेकिन बी प्रुफ गाड़ी में मॉडिफाई भी करवा सकते हैं। आये चलिए ये भी जान लेते हैं कि बुलेट प्रुफ गाड़ियां बनाने का प्रॉसस क्या है। सभी लेवल्स पर गोली को रोकने वाली स्टील की मोटाई अलग अलग तरीके की होती है। हलाकि गाड़ी के पैनल, छत, बैटरी, टायर सिस्टम, ब्रेक धमाके से बचाने वाला गाड़ी का निचला फ्लोर, गोली को रोकने वाला कांच, दरवाजे और इंटीरियर फिनिशिंग जैसी बेसिक चीजों के अलावा जादा पैसा खर्च करने पर और और भी कई फीचर् गाड़ी को बुलिट प्रूब बनाना बिल्कुल बे आसान नहीं है, जहां सबसे पहले तो गाड़ी के कई हिस्सों को अलग कर दिया जाता है, ताकि उसका वजन कम किया जा सके, यानि कि गाड़ी की वायरिंग, कार्पेट और सीटे वगारा अलग होती है, और फिर भी इसमें इस्तिमाल किया जाते हैं, यहीं मिटेरियल बुलेट प्रूफ जैकेट में भी इस्तिमाल होता है, इसके लावा कार में फायर वाल और क्रंपल जोन बंपर का भी इस्तिमाल होता है, दोस्तों इनमें ऐसा पदार्थ होता है, जो गाड़ी के किसी भी चीज़ से टकराने पर टकर के प्रभाव को कम कर देता है, जिससे गाड़ी के रेडियेटर और बाकी मशीनरी को नुकसाने पहुंचता, इसके लाव फैक्टरी वाला बुलेट प्रोफ गाड़ियों में विंडो ग्लास हटा कर उसकी जगह एक मूटी काच जैसी ट्रांस्परेंट शीट लगाई जाती है, ये शीट प्लास्टिक और लेट से मिलकर बनी हुई होती है, इसकी मोटाई आम तोर पर एक से दो इंच की होती है, सिक्यरिटी लेवल के हिसाब से इसे और भी मोटा किया जा सकता है, आर्मोर मैक्स नाम की वक्तर बंद गाड़ियों बनाने वाली कमपनी के CEO का कहना है, कि हम जो काम करते हैं उसकी lifetime warranty लेते हैं, लेकिन काच की warranty दो साल की होती है, यानि की गाड़ियों की तो पूरी warranty होती है, लेकिन अगर काच दो साल बाद खराब हो जाए, और कोई गोली उसे भेद कर अंदर बैठे, पैसेंजर को लग जाए, इसकी warranty कमपनी न इन्हें bulletproof बनाना एक बहुत बड़ी चुनोती होती है, रिपोर्ट के अनुसार किसी छोटी सिडान क्लास गाड़ी पर सबसे कम स्तर की bulletproofing की जाए, तो 500 पाउंड यानि अगर देखे तो 200 किलो से जादा वजन बढ़ जाता है, और अगर ठीक ठाक स्तर की bulletproofing होती है, तो वजन 1000 किलो से भी जादा बढ़ जाता है, और कई बार गाड़ी के मालिक ये भी चाहते हैं कि गाड़ी दिखने में bulletproof ना नजर आए, कि जादा भारी भर कम ना दिखे, ऐसे में वजन कम रखने की कोशिश की जाती है, वो भी गाड़ी के security cover को छेड़े बगैर, आप ये सम वजन तो बढ़ी जाता है, और इस बढ़े हुए वजन का फार्क गाड़ी की speed पर ना पड़े, इसलिए engine और गाड़ी के mechanism को भी काफी सुधारना पड़ता है, जिससे आप अंदाजा लगा सकते है कि bulletproofing का काम जितना आसान दिखता है, उतना होता नहीं है, और सल्मान खा अंके पास भी है, तो दोस्तों मीद है आपको सब कोछ अच्छी तरह से समझ आ गया होगा, वाकी आपका वीडियो पर क्या खयाल है, कॉमेंट में बताइए ना, और ऐसे ही वीडियो उसको देख रहने के लिए हमारे चैनल प्रजापती न्यूज को like, share, subscribe ज़रूर करना, और हाँ, हम फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत!